ओम्शंति दो अक्टूबर के श्रोदनमस को सोगत है प्रमात्व कहते हैं स्वार्थ इर्शा और चिर्चड़े परनंस से मुक्त रहने वाले क्रोध मुक्त भावा बहुत ही इंपोर्टन वर्दान है मेरे लिए स्पेशली और कहीं आत्मक्ले भी होगा अपने आपको हम जख आत्मक्ले के रहे हैं औरों को जच करने के लिए नहीं कह रहे हैं यह वर्दान इसलिए अपने आपको चेक करें सारा फोकस सेल्फ पर तो कोई भी विचार भले दो आप अपने आइडियास देतें किसी को सेवा के लिए सोयम को ओफर करो आप कि मैं ये कर देता हूँ मैं य आप घर बार में, ज prawjähr हम किसी को आइडिया देतें कि ऐसा नकरो वैसे करो, यह सफ सेवा की बात नहीं रही है, घर बार के लिए बात पो हुड़ी भी है, तो लेकिन विचार के पीछे उस विचार को इच्छा के रूप में बदली नहीं करो, कि मैंने जो कहा है वही हो रू की इच्छा मत रखो, तो बोलना भी कर्म है, तो आपने कुछ आइडिया दिया वो भी कर्म है, सिर्फ एक्षिन करना ही कर्म ही होता है, बोलना भी एक एक्षिन है, इसलिए वो भी कर्म रता है कर्म करो, कर्म के फलकी इच्छा ना रखो का अरत यह भी होता है कि उसके कोई इच्छा ना रखो कि वो हो जाए जब संकल्प इच्छा के रूप में बदलता है यह है बहुत इंपोर्टन्ट जब संकल्प आपने कुछ बोला, सोचा और आपने सोच करके उसको बोला अपने आइडिया दिये, इच्छा के रूप में बदलता है, तब चिड़ चिड़ा पनाता है चेक करें अपना को कि आपने कभी किसी को बोला कि इसको जाके ऐसे कर दो और उसने वो बात नहीं करी उस तरीके से तो चिड़ चिड़ा पना जाता है लेकिन नी स्वार्थ होकर विचार दो क्योंकि हम जादतर हमें चिलचड़ा पन तब आएगा ज़ह हम देखते हैं कि हमारा नुकसान हो रहा है हमें फाइदा नहीं हो रहा है हमारे लिए कुछ गड़बड हो जाएगा हमें परिशानी आ जाएगी तो हम क्या होते हैं हम स्वार्थ में होकर कि हम क्या करते हैं विचार देते हैं और अगर वो नहीं होता है तो स्वार्थ रखकर नहीं करने परमात्मा तो लेकिन नी स्वार्थ होकर विचार दो स्वार्थ रखकर नहीं मैंने कहा तो होना ही चाहिए इह बस यहां problem हो जाती है यह मुझे भी अपनी आंदर चिक करना है हम सब को अपनेँ अंदर चिक करना है यह नहीं सोचो offer करो क्यों क्या में नहीं जाओ क्या में नहीं जाओ क्या नहीं सोचो मैंने कहा तो होना ही ची ये नहीं सोच बारमात्पा कह रहे है भगवान कह रहे हैं ये नहीं सोच ये हमारे भलिक ले कह रहे है क्योंकि अगर हमारे चर्चरपन, क्रोध यह सब कुछ रहेगे तो हमारी तवित खराब होगी हॉर्मोंज अपने आप उपर नीचे बिगड़ेंगे मस्तिश की प्रॉलम आ सकती है हाट की प्रॉलम आ सकती है है ना और साथी साथ संबंद बिगड़ सकते हैं बहुत कुछ हो सकता है तो प्रमात्व हमारे बखले के रहे हैं हमें बहुत ही महींत असर सहन आता क्यों है तो मैंने कहा तो होना ही चाहिए यह एक प्रॉलम है यह नहीं सोचो ओफर करो क्यों क्या मैं नहीं जबुँँआ आइडिया ओफर करो सुझाव ओफर करो Guidance दू, लेकिन नहीं मानते हैं, इसेは okay नहीं तो इर्षा गर्णा एक एक साथी आते है बात नहीं मानी हुआ नहीं इर्षार आती है, गर्णार आती है स्वार्थ या इर्षा के कारण भी क्रोध पैदा होता है कि मेरी बात क्योंनी मानी? इर्शा आगी, उसकी बात मान लिए उससे इर्शा होई है ना उसकी बात ही तुम मानते हो, मेरी बात क्यों नी मानते हो अच्छा वो तुमें जाता है, उसी से पुछो उसी से पुछो अब मेरी देखो क्यों पूछ रहे हो हम ये जब डालों मारते हैं इसका मिला हम इर्षा में है घ्रणा अपने अपको बहुत समझते हैं समझधार बहुत बुद्धी बन समझते हैं चाचा चौधरी बन रहे हैं अकलमंद हैं ज़्यादा ये सारी जब हम बाते करते हैं तो परमात्मा कहते हैं स्वार्थ या इरिशा के कारण भी क्रोध पैदा होता है स्वार्थ या इरिशा के कारण भी क्रोध पैदा होता है अब इससे भी मुक्त बनो बहुत important ड़िए सोचिए स्वार्थ है पुरा निवा क्रोध आ गया इरशा है आगे बढ़के कुछ लोग मुंसे कुरोध आ गया तब इससे भी अब इससे भी मुक्त बनो परमात्मा कहते हैं इस वर्धान को फिर से सुनियेगा मैं खुद इसको समझ रहा हूँ कह रहा है से समझी कोशिश कर रहा हूँ अपने अपको देख रहा हूँ अपने संसकारों को चेक कर रहा हूँ हम सब को करना बहुत जरूरी है हम कहां करत हो जाते हैं ओम श्यंति